हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम समझेंगे Class 3 की worksheet number 55 B, जो कि 26 अगस्त 2021 की वर्कशीट है और आज का हमारा सब्जेक्ट है EVS. और हम हमारी बुक EVS की बुक जो कि है लुकिंग अराउंड का यूनिट 12 पढ़ने वाले हैं, जो कि है Work We Do, यानी वो काम जो हम करते हैं। तो बच्चों, यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे और यहाँ पे आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। तो शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, आपने अपने आसपास बहुत से ऐसे लोगों को देखा होगा जो आपका काम आसान बनाते हैं या आपके काम को पूरा करने में सहायता करते हैं, जैसे कि प्लम्बर, दूध वाला, मैकेनिक इत्यादि। तो प्यारे बच्चों, आज हम इन्हीं लोगों के बारे में जानेंगे जिन्हें हम कहाँ क्या कहते हैं, सामुदायिक सहायककर्ता यानी कि कम्युनिटी Helpers. तो चलिए देखते हैं इनके बारे में हमें आज क्या सीखने को मिलेगा। पहले प्रश्न में है, बच्चों आपको सामाजिक सामुदायिक सहायककर्ताओं के कुछ चित्र नीचे दिए गए हैं। देखो, ये यहाँ पे छः चित्र हैं हमारे कम्युनिटी Helpers के। इन्हें पहचान कर इनके नाम अपनी कॉपी में लिखिए। तो हमें क्या करना है, इन्हें पहचानना है और उनके नाम को अपनी कॉपी में लिखना है। तो चलिए देखते हैं ये कौन-कौन है। तो देखिए बच्चों, इस चित्र में जो पहला इंसान बना है ये कौन है? ये है माली, जिसको इंग्लिश में गार्डनर भी कहते हैं, क्योंकि ये हमारे घरों तक फूल पहुंचाते हैं। दूसरा कौन है? ये कौन है? ये है पोस्टमैन, जिसको इंग्लिश में भी पोस्टमैन ही कहते हैं। और ये क्या काम करते हैं? ये चिट्ठियों को हमारे घर तक लेकर आते हैं। तीसरा कौन है? तीसरा है नल साज, जिसको इंग्लिश में प्लम्बर कहते हैं। और ये क्या काम करते हैं? ये हमारे घर के जो नल हैं, टोटियां हैं, वो ख़राब होने पे उसको ठीक करते हैं, उसको रिपेयर करते हैं। चौथा कौन है? लकड़ी का काम करने वाले हैं बढ़ई। इनको क्या कहा जाता है इंग्लिश में? कारपेंटर। और ये लकड़ी से अलग-अलग फर्नीचर जैसे कुर्सी, टेबल, ये सब बनाने का काम करते हैं। अगला ये कौन इंसान है? ये है दूध वाला, जिसको हम कहते हैं मिल्क मैन, जो हमारे घर तक दूध की सप्लाई करते हैं। और अगला लास्ट वाला कौन है? ये कपड़े धो रहे हैं, तो कौन है? ये हैं धोबी, जिनको इंग्लिश में वॉशरमैन भी कहते हैं। और ये क्या करते हैं? ये कपड़ों को धोने का काम करते हैं। तो चलिए अब हम पढ़ेंगे दूसरा प्रश्न। दूसरे प्रश्न में हमसे पूछा है कि बच्चों, नीचे दिए गए कुछ अन्य सामु सामुदायिक कार्यकर्ताओं को पहचान कर उनके कार्य संकेत बॉक्स की सहायता से लिखिए। तो आपको क्या करना है? One, two, three, four, five. तो यहाँ पे पांच सामुदायिक कार्यकर्ता दे रखे हैं और नीचे इनके कुछ काम दे रखे हैं। यहाँ संकेत बॉक्स में आपको पहचानना है कि कौन क्या काम करता है। तो पहला कौन है? तो पहला है किसान, और इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? इनको इंग्लिश में कहते हैं फार्मर। ठीक है, और ये क्या काम करते हैं? तो ये हमारे लिए फल और सब्जियां उगाते हैं। तो ये आ जाएगा इनका काम। दूसरा ये कौन है? ये है पुलिस। ये कौन है? इन्हें हम बोलेंगे पुलिस मैन भी बोल सकते हैं। ठीक है, और इंग्लिश में भी इसको पुलिस ही बोलते हैं। ये क्या करते हैं? तो ये हमारी सुरक्षा करते हैं। तो दूसरे में आ जाएगा कि ये हमारी सुरक्षा करते हैं। तीसरी ये देखो कौन है? तो ये एक टीचर हैं जिनके हाथ में किताब भी है, तो ये हमें पढ़ाती हैं। तो इनके लिए क्या आ जाएगा कि वे हमें पढ़ाते हैं। ठीक है, और तीसरे में है कौन? इनका नाम क्या लिखेंगे हम? नाम हम लिखेंगे इनका टीचर या शिक्षक या शिक्षिका, शिक्षक या फिर शिक्षिका, क्योंकि टीचर तो हमारी मैम या सर कोई भी हो सकते हैं। और इंग्लिश में क्या बोलेंगे इन्हें? इन्हें बोलेंगे टीचर। ठीक है, अब इसके अलावा एक, दो और तीन तो हमने देख लिया। चौथे पिक्चर में कौन है? तो यहाँ पे है डॉक्टर। ठीक है, चौथे पिक्चर में है डॉक्टर, और डॉक्टर क्या करते हैं? ये हमारा इलाज करते हैं, और इन्हें हम क्या बोलते हैं? डॉक्टर। इंग्लिश में कैसे लिखेंगे? डॉक्टर। ठीक है, और इसके अलावा लास्ट बच गए, कौन है ये? ये हमारे घर के आसपास आपने अक्सर देखा होगा सफाई करने वाले लोग। तो ये हमारे आसपास सफाई रखते हैं, और इन्हें क्या कहा जाता है? इन्हें कहा जाता है स्वीपर। इन्हें इंग्लिश में कहते हैं स्वीपर। और हिंदी में पता है आपको इन्हें क्या कहते हैं? हिंदी में इन्हें क्या कहा जाता है? मेहतर। ठीक है, तो इस तरीके से हमने सबको पहचान लिया कि कौन क्या काम करते हैं और इन्हें क्या कहते हैं। अब हम देखते हैं तीसरे प्रश्न को। तीसरे प्रश्न में लिखा है कि बच्चों, सामुदायिक कार्यकर्ता अपना कार्य करने के लिए कुछ औजारों का प्रयोग करते हैं। अब आप सामुदायिक कार्यकर्ता का उनके द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले औजारों से मिलान कीजिए। तो आपको पहचानना है कि कौन सा इंसान इसमें से किन चीज़ों से काम करता है। तो डॉक्टर किन चीज़ों से काम करते हैं?
डॉक्टर अपने स्टेथोस्कोप से काम लेते हैं। दूसरे कौन है? किसान। तो किसान का औजार क्या होता है? तो किसान का औजार है इनका हल। ठीक है, अगला कौन है? प्लम्बर। और प्लम्बर हमारे घर की टोटी वगैरह ठीक करते हैं, तो इनके लिए औजार है इनकी रेंच। ठीक है, इसके बाद है बढ़ई। बढ़ई लकड़ी को काटने का काम करते हैं, तो ये किस चीज़ से काटेंगे? आरी से काटते हैं, इसलिए इनका औजार हुआ आरी। ठीक है, और लास्ट में कौन बच गया? तो ये हैं पत्रकार। और पत्रकार किस चीज़ से काम लेते हैं? तो ये अपनी कलम का इस्तेमाल करते हैं, तो इनको हम मिला देंगे कलम के साथ। ठीक है, तो इस तरीके से आप इनको पूरा कर देंगे। अब इनको आप अपनी कॉपी में कैसे लिखेंगे? देखो ऊपर वाली जो लाइन है इसको तो आप ऐसे ही लिख देंगे, लेकिन नीचे डॉक्टर के नीचे आप क्या लिख देंगे? स्टेथोस्कोप लिख देंगे, ऐसे स्टेथोस्कोप। ठीक है, अगला है किसान, तो किसान के नीचे आप क्या लिखेंगे? लिख देंगे हल। तो इस तरीके से आप रीअरेंज करके इन इस तीसरे प्रश्न को आप पूरा करेंगे। ठीक है, अब आपके पेरेंट्स के लिए यहाँ पे सजेशन है कि बच्चों को सामुदायिक कार्यकर्ताओं के प्रति संवेदनशील बनाएं और उपरोक्त गतिविधि को करने में बच्चों की सहायता करें। तो ज़रूर आप बताएं कि ये जितने भी कम्युनिटी हेल्पर्स हैं ये बहुत ज़्यादा हमारी हेल्प करते हैं, और अगर ये हमारी हेल्प ना करें तो हमारी लाइफ कितनी मिसरेबल बन जाएगी। तो ज़रूर आप अपने बच्चों को ये चीज़ें बताएं एंड I hope ये वर्कशीट आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी होगी। Thank you.